राम राम सा। प्राण जाए पर वचन ना जाए, ये हमारे भारत की संस्कृति रही है। लेकिन हमारे rajasthan में भी ऐसे बहुत से वीर हुए हैं जिन्होंने अपने वचन के लिए अपने प्राणों की आहुति दी है। ऐसे ही एक वीर हुए हैं श्री तेजाजी महाराज, जो आज rajasthan के अंदर लोक देवता के रूप में पूजे जाते हैं। श्री तेजाजी महाराज का जन्म नागौर जिले के खरनालिया गांव में एक जाट परिवार में हुआ था। एक बार लाछा गुजरी की गायों को जब डाकू ले जा रहे थे, तब उन्होंने तेजाजी से प्रार्थना की कि वह उनकी गायों की रक्षा करे। जब तेजाजी महाराज गायों को बचाने के लिए जा रहे थे तो रास्ते में उन्होंने देखा कि आग के अंदर एक सांप जल रहा है। उन्होंने उस सांप को आग से बाहर निकाल दिया। सांप तेजाजी को डसने लगा। तब तेजाजी ने उसे रोकते हुए बोला कि मैं गायों के प्राणों की रक्षा करने के लिए जा रहा हूँ, लेकिन मैं तुम्हें वचन देता हूँ कि मैं वहाँ से वापस आकर खुद को तुम्हारे हवाले कर दूंगा, फिर तुम मुझे डस सकते हो। सांप ने तेजाजी को जाने दिया। तेजाजी ने डाकुओं से लड़ाई की और गायों को बचा लिया, लेकिन इस युद्ध के अंदर तेजाजी पूरे घायल हो गए थे। जब तेजाजी वापस आए तो अपने वचन की लाज रखने के लिए उन्होंने खुद को सांप के हवाले कर दिया। लेकिन जब सांप ने देखा कि उनके पूरे शरीर पर कहीं कोई ऐसी जगह नहीं है जहां मैं डस सकूं, क्योंकि सभी जगह खून ही खून टपक रहा है, तो सांप ने डसने से मना कर दिया। तेजाजी महाराज ने अपनी जीभ सांप के सामने करते हुए कहा कि मेरे पूरे शरीर पर जख्म है, लेकिन मेरी जीभ के ऊपर कोई जख्म नहीं है। तुम मेरी जीभ पर मुझे डस सकते हो और मेरे वचन की लाज रख सकते हो। आखिरकार सांप ने तेजाजी को जीभ के ऊपर डस लिया और वीर तेजाजी ने अपने वचन को निभाने के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी। आज भी rajasthan में खरनालिया में तेजाजी का बहुत ही प्रसिद्ध मेला भरता है। जाट समाज जो कि एकता और भाईचारे के लिए प्रसिद्ध है, तेजाजी को अपने प्रमुख देवता के रूप में पूजता है। अगर आप भी कभी rajasthan में आते हैं तो तेजाजी के दर्शन जरूर कीजिएगा। राम राम सा।